चड़ीगर में मेर का चुनाव होना था, वहाँ इंडिया गटबन्धन हो चुका है आमाधी पार्टी और कॉंग्रेस में, 20 सीटे आमाधी पार्टी कॉंग्रेस गटबन्धन यानि इंडिया गटबन्धन के पास था और 15 सीटे BJP के पास कहा जा रहा है कि BJP ने चुनाव कराने वाले को ही बिमार करा दिया और चुनाव रद आप कलपना कीजिए कि जो पार्टी जो दल एक मेयर का चुनाव नहीं हारना चाहती है वो क्या देश का चुनाव हार जाएगी और ऐसे में जो दल हार देकर चुनाव रद करवा सकती है क्या वो इबिम सेट नहीं करेगी सबसे बड़ा सवाल है सोचिए दिली में भी मेयर के चुनाव को लेकर ऐसे ही हुआ था सवाल है कि BJP जब इतना तोरफोर कर सकती है हार जाती है वहाँ सरकार बना लेती है बनाया है न भाई जो जैसे बनाया जो भी के मतपरदेश में बनाया करनाटर के बनाया कई राज्यों बनाया जो जो पार्टी चुनाव हारने के बाद जोड तोर करके सरकार बना लेती है वो पार्टी EBM को दुर्प्योग नहीं करती होगी लगातार देश भर में EBM को लेकर परदर्सन है 29 और 30 को अगर आप दिल्ली में है तो कंस्यूशन कलम में आ सकते हूं वहां भी EBM को लेकर कारकरम है 31 जनवड़ी के ओतो बामन में स्राम का देश भ्यापी परदर्सन है बड़ा वो दिल्ली में चुनावायों के दफ्तर का घेराओ करेंगे तो यह सबसे बड़ी ख़बर है वहीं दूसरी बड़ी ख़बर है इंदिया गटवंधन में सीटों की सियरिंग लगभग तै हो चुकी है यूपी से लेकर विहार तमाम राज्यों में मैं फिर कह रहा हूँ ब्यस्पी सुप्रीमों मायावत योरोबैसी की इसमें कमी है अगर वो आ जाएं तो नतीजे एक आएक पलड़ सकते हैं और टीबी अख़बार के लाख कोशिसों के बाद भी खेल पलड़ सकता है नमस्कार में शंभू कुमार सिंग और आप देख रहे हैं निशनल दस्तक वो तमाम बड़ी खबरे जो आज सोसल मीडिया पर वाइरल है और ये वो खबरे हैं जो मैं आपके लिए ले कर आता हूँ सोचिए ये सुरिया समाजवादी ने ट्वीट किया है बैसे तो प्रग्या मिस्रार अविस कुमार अजीत अंजुम अविसार सर्मा और पूर्ण परसुन बाजपरी बहुत अच्छे पत्रकार हैं लेकिन पिछरे दलित अलसंक्यक छात्रों की आरक्षन चोड़ी पर चुप रहेंगे OBC महिला रक्षन पर चुप रहेंगे जाती जनगर्ना पर चुप रहेंगे सभी बड़े पदो पर सवर्ण काधिकार के खिलाब चुप रहेंगे इनवर्सिटी में एक तरफ से सवर्णों की निक्टी पर चुप रहेंगे गोदी मीडिया पर बोलेंगे लेकिन सवर्ण मीडिया के काधिकार पर चुप रहेंगे जाती है कि जाती नहीं तो सुचिए इनके मोदी विरोध को आप बहुजन ही तैसी मत समझे ये मोदी विरोध करके कॉंग्रेस के पाले में जा सकते हैं सपा बस पार जेडी जेडियू के साथ नहीं जाएंगे ये आपको समझना पड़ेगा और इस बात से मैं सहमत हूँ इसलिए मैं कह रहा हूँ सोचल मीडिया ही बहुजन मीडिया है तो ये असोचिये प्रग्या मिश्रा नहीं है मिस्टर सुरिया समाजवादी अगर आप एक पिता दोरा उत्पन की होई संतान है ये भाशा है प्रग्या मिश्रा की उनसे कुछ सवाल इतना ही पूछा गया था कि आपके रिस्तेदार बीजेपी में जोईन कर रहे हैं पूरे यादब समाज को कैसे कह रहे है उनको फेक्ट्वल ठीक किया जा रहा था तो पहले तो उन्होंने दुहाई दी कि मैं यादब फैमिली में साधी सुधा हूँ तो क्या फिर उन्हेंने कहा कि फेक्ट्वल को कैरेक्ट रिजे कि क्या आप पर जो आरोप है कि आपके रिस्तेदार गए है बीजेपी में उसको आपने पुरे यादव समाज से जोड़ दिया वस इतनी सी ख़बर है इसको लेकर पुरा भास लेकिन मैं एक बात कहता हूँ जो सवन पत्रकार हैं जो सवन समाज के पत्रकार हैं वो स्टी, स्टी पार्टी ने इडी की नोटिस को ही लीगल कह दिया है आप सोच सकते हैं इस देश में मीडिया ने किस तरह से बीजेपी के आने के पहले दलित पिछरे आदिवासी नेताओं को बदनाम किया मैं सुरू से कहता था ना लालु आदब मायवती जी मुलायम सिंह आदेवे सब किया गया फसाया गया अब सोचिए जब सबन नेताएं नोटिस भी नहीं मान रहा है चली अब तेजस्वी और कमसे कब भेमान सोरे न क्यरहें कर नहीं मंते हैं तो ये इस तित्रियों गई अब नूटिस को कोई मनने के लिए भी तयार नहीं है ये सोशल मीडिया पर सबसे बड़ी खबर है जो आज वाइरल है और इसलिए मैं कह रहा हूँ सोसल मीडिया ही सच्चा मीडिया है सोसल मीडिया ही बहुजर मीडिया है नौ साल में 25 करोड़ों को गरीवी से बहाँ निकाला है कॉंग्रेस ने गरीवी हटाओ का नारा दिया लेकिन हमने काम किया यह पीम का बयान है जिसको लेकर कनहिया ने काई फिर वे 85 करोड़ कौन है जो 5 किलो मुफ्स रासन के लिए लाइन में लगते हैं सवाल है कि जब 25 करोड़ों अमीर हो गएं तो यह 85 करोड़ों को रासन क्यों दिया जा रहा है 80 करोड़ों को यह बड़ा सवाल तो है और एम्यू छात्र फैजान को यूपी अटियस ने गिरफ्तार किया आईएसाई से जूरे होने का आरोप है आरोप कह रहा हूँ तो सुचिए दलित पिछले आदिवासी अल्फ संख्यक समधाय के छात्रों के लिए कितना मुस्किल है उनको कब कौन गिरफ्तार कर ले कहा गिरफ्तार कर ले कहा नहीं जा सकता है तो यह सब कुछ टाड़ा यह सब तमाम यूएपी यह सब कानून बीजेपी की देन नहीं ह सब ची दमरम की देन हैं इंडिया गटवंधन में अब सामंजस बनता दिखाई दे रहा है बिहार उत्तर परदेश महराश दिल्ली पंजाम में लगभग गटवंधन हो चुका है यह यह भी सोसल मीडिया पर सबसे बड़ी खबर है जो मैं आपको शेयर कर रहा हूं और इसल सब्सक्राइब को नहीं लाया जाता है तो वो कशक रहेगी और एक बड़ा नुकसान हो सकता है बिहार में 94 लाख परिवारों को 94 लाख परिवारों को 2-2 लाख रूपए की सरकारी मदद मिलेगी ताकि वो अपना बिजनेस सुरू कर सके अपने पैरों पर खरा हो सके यह सो मुच मुच गरीब है उसको 2-2 लाख रूपए की मदद इसको कहते हैं सोसल जस्टिस और 94 लाख तितिस जार 212 परिवार को जो है वो रोजगार करने का मौका मिलेगा और इसलिए जाती जनगर्ना जरूरी है सोचिए लेकिन लोग जाती जनगर्ना के विरोध कौन करते हैं आज सोसल मीडिया पर एक ख़वर वाइरल है एक टीटी हम तस्वीरे नहीं दिखा सकते हैं एक टीटी ने सर्याम टिकट एक यात्री को मारा हम आपके जैसे तमाम गरीब छात्र जो है या गरीब लोग जो है वो टीटी का बस सलूकी कभी ने कभी जहल चुके हैं तो सुच अलीगर में बीजेपी ने परारोफ है कि उसने चुनाओं ही रद करवा दी और सबसे बड़ी बात मैं दो दिनों से देख रहा हूं जितने भी टीवी अख़वार के पत्रकार हैं वो जब भी ट्वीटर पर कुछ लिखते हैं भाई साब इतनी ट्रोलिंग होते हैं उनको इ पूजन मीडिया है आप लोग अपनी प्रत्रिया जरूर दीजिए तो आज कि समय में टीवी अख़वार के पत्रकारों को सबसे जनता देखना पसंद नहीं करें नब्वे नब्वे संतानमे संतानमे सो सो जो जो ट्वीट्स के रिपलाई आते हैं वो बिलकुल उनके खिला है ऊहीं रूबिका यह लिया कत कि माने तो जुमाइर जो जल्ट नुजकिसन स्थापक है वो बढलेन सेुनेशन की 2016 चिंज करते हैं वो डूनेशन क्या आप लोग पधास के करते हैं या जुबायर को यह यह जरू बहुत जरूरी है और इस सोचल मीडिया पर तमाम बड़ी खबरें फिर एक ठक सो करोड लेकर भाग गया यह तीन तस्वीर हैं जिन पर आरोप है कि यह लोग सो करोड लेकर बैंक से भाग गया इनका नाम है नाम इसमें लगता है कि छुपा दिया गया है डिरेक्टर ओफ हित स्वीट वाटर इस वाइफ इमांग दा इंफलेट टेकिंग तो यह जो है यह तीन लोग जो है पैसे लेकर सवसो करोड अहमदावाद के हैं यह लोग भाग गया है गुजरास से हैं अहमदावाद कराइम ने यह खबर शेयर की है तो सुचिए सोचल मीडिया पर यह तमाम बेल आइकन की घंटी दवाएं ने सर्दस्ता को बचाने के लिए बहुत जरूरी है कि हर खबर को शेयर करें लाइक करें कमेंट जरूर करें